चावल निर्यात पर लग सकता है बैन। जी हाँ, दुनिया का सबसे बड़ा चावल एक्सपोर्टर भारत घरेलू सप्लाई में हाल ही के दिनों में आई कुछ कमी को ध्यान में रखते हुए चावल एक्सपोर्ट पर कुछ प्रतिबंध लगा सकती है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ग्लोबल फूड मार्केट में चावल की सप्लाई में आई कमी घरेलू बाजार पर असर डाल सकती है, जिसको देखते हुए सरकार चावल के एक्सपोर्ट पर कुछ प्रतिबंध लगा सकती है। मिली जानकारी के मुताबिक चावल की घरेलू कीमतों में हाल ही के दिनों में बढ़ोतरी देखने को मिली है, जिसको ध्यान में रखते हुए सरकार टूटे चावल के एक्सपोर्ट पर प्रतिबंध लगाने पर विचार कर सकती है। आपको बता दें कि भारत से होने वाले चावल के कुल एक्सपोर्ट में टूटे चावल का हिस्सा 20 फीसदी है। वहीं सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक इस मुद्दे पर पूरी तरह से विचार विमर्श काफी एडवांस स्टेज में है और जल्द ही सरकार इस पर अपना कोई ऐलान कर सकती है। हालाँकि खाद्य और वाणिज्य मंत्रालय ने इस पर टिप्पणी देने से इनकार किया है। वहीं वित्त मंत्रालय ने भी इस मुद्दे पर, वित्त मंत्रालय से भी पूछे गए सवालों पर उन्होंने जवाब नहीं दिया है। दुनिया के कुल चावल ट्रेड में भारत की हिस्सेदारी करीब 40 फीसदी है। अगर भारत चावल के निर्यात पर कोई प्रतिबंध लगाता है तो चावल की सप्लाई की समस्या से जूझ रहे देशों की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इससे खाद्यान्न के दौर पर चावल का उपयोग करने वाली अरबों लोगों की दिक्कतें बढ़ जाएँगी। आपको बता दें कि दुनिया का 90 फीसदी चावल एशिया में उगाया जाता है। रूस यूक्रेन संघर्ष के कारण अभी तक गेहूँ और मक्के की कीमतों में ही भारी उछाल देखने को मिला था और चावल की कीमतें काफी हद तक अप्रभावित थी, लेकिन अब चावल को लेकर भी मुश्किल बढ़ती जा रही है। आपको बता दें कि इससे पहले 2008 में चावल की कीमतें 1000 डॉलर प्रति टन के ऊपर चली गई थी, जो आज की वर्तमान कीमत से भी दोगुने से ज्यादा है। उस समय भी भारत और वियतनाम ने चावल के एक्सपोर्ट पर प्रतिबंध लगाया था, जिसके कारण तमाम देशों में अफरा तफरी फैल गई थी। आपको बता दें कि भारत में टूटे चावल का सबसे ज्यादा उपयोग जानवरों के चारे और एथेनॉल बनाने में होता है। बढ़ती एक्सपोर्ट डिमांड के कारण इस साल चावल की कीमतों में भारी उछाल देखने को मिला है। भारत में सबसे ज्यादा चावल का आयात चीन करता है और उसके बाद कुछ अफ्रीकी देश भी भारत से चावल खरीदते हैं। ऐसे में सरकार विचार विमर्श कर रही है कि चावल के एक्सपोर्ट पर प्रतिबंध लगा दिया जाए ताकि घरेलू बाजार में कीमतें ज्यादा ना बढ़ पाएं। Bureau report, market times TV.